ब्रेक के बाद एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है हमारे खाश शो में संचिता जी बहुत-بहुत स्वार करते हैं तो चलिए शू की शरुवात करते हैं और सबसे पहले मेश राश्य के लिए जानते हैं कि आज क्या चखरास उनके दिन के लिए है और कौनसा शुब्रणयों गिनिये है तो हम आज का दिन देख लेते हैं मेश राशी के लिए तो यहाँ पर जो कार्ड आ रहा है जैसे हम देख सकते हैं यहाँ पर एक आदमी है जिसके हाट में तलवार है तो इसका मतलब यह होता है कि आज के दिन किसी तरीके की जैलिशी के आपके आसपास है कि लोग तो आपके आज पर थोड़ी जलिस है, थोड़ी नजर का इशू आ सकता है आज के दिन जैसे हम बोलते हैं कार्ड्स में, तो मैं बोलूँगे जो भी आप कारे करें, किसी से जाधा बात ना करें इस बारे में, कि मैं ये करने जा रहा हूँ, तो आपके काम में रुकावटे ब अच्छा रहेगा, चलिए, तो मेश राशी के बात हो गई, व्रशब के लिए जान लेते हैं, टॉरस आपके लिए क्या खास है? जी, तो इनके लिए हमें कार्ड निकाल लेते हैं, कि आज का दिन कैसा रहेगा, तो इसमें जैसे हम देख रहे हैं कि एक चार्यट बनावा आ आरी थी, तो वहाँ पर बैलेंस बनता मुझे आपकी लाइफ में दिख रहा है, कि जैसे मन का बैलेंस भी हम बोल सकते हैं, जैसे आप बहुत जादा चिंताओं में घिरे वे थे कुछ समय से, तो वो चिंताओं भी आपकी जल्दी दूर हो जाएगी, आज के दिन मैं आज के लिए, तो यहाँ पर जस्टिस का कार्ड आ रहा है, जस्टिस का मतलब होता है कि आपको जो भी फैसले करने की घड़ी है, कि आप आपको जस्टिस करना है खुद के साथ, एक फैसले लेने का समय आ रहा है आपके लिए आज के दिन में, बोल रहा है बहुत समय से आपके लिए जान लिया है, रंग कौन सा अच्छा है, आप क्या कर सकते हैं, फैसले भी ले सकते हैं, ताइम बहुत अच्छा आपका जा रहा है, आगे की तीन राशियों की बात करते हैं, करक राशी यानि कैंसर, आपके लिए क्या खास है? जी, तो इनके लिए आज का दिन कैसा रहेगा? तो इसमें बोल रहा है कि हाई प्रीस्टिस का काड आ रहा है, कि ये एक लेडी है, जो बैठी वही है, इनके हाथ में काफी चीज़ें यहाँ पे हैं, तो इसमें बोल रहा है अभी कि जो आपकी गट फीलिंग है, इंट्यूश अपने दिल से पैस ले ले, क्योंकि अपकी जो गट पीलिंग है, वो आपको सही दिशा जरूर दिखाएगी आज के दिल, और इसमें बोलूँगे आपके लिए लाल रहूँ बहुत शुब रहेगा, और अप सिंग राशी, लियो राशी के लिए जानते हैं, जी, तो सिंग राशी का आज का दिन कैसा रहेगा, उसके लिए हम काड निकालते हैं, तो इसमें दिख रहा है कि यह जो अप बहुत अच्छा समय है आपके लिए, कि इसमें बोल राए है कि आप बहुत लोगों के किसी चीज का इंतजार कर रहे थे, बहुत समय से, तो बोल रहा है अभी क जो समय है वो बोल रहा है आपको चीजे अपने हाथ में जैसे हम काड में देख सकते हैं इस आदमी ने अपने हाथ में ये पकड़ावा है उसी तरीके से आपको चीजे अपने हाथ में लेके आगे बढ़ना चाहिए आज के लिए मैं बोलूगी हरा रंग बहुत अच्छा रह उनके लिए भी हमें कार्ड निकाल लेते हैं तो इसमें बोल रहा है कि यह आत्मी जैसे उल्टा लटकावा है कि अभी जो यह चाहरा है उसमें बोल रहा है थोड़ा सा सक्रिफाइस इने करना पड़ेगा कि जो आपके मन में इच्छाएं हैं वो जरूर पूरी होंगी पर इस समय बोल रहा है आपको संवेको सिच्वेशुजन को देख आपके आस पास जो चीजऑ उने देखते विए थोड़ा सा अधास्स करनी की जरूरत है अभी का समय जो है आपके लिए बोलयर है थोड़ा सा धीरे चल रहा है कि जो आप चाहरा है कि आप चाहरे की काम जल्दी- लग जाएंगे लेकिन ये छह राश्यों के लिए ही अमने जाना है आगे की छह राश्यों के लिए भी जानेंगे कि आपके लिए क्या कुछ खास आज के दिन में हैं क्या कुछ खास रंग है क्या चीज़ें आपको अबॉइट करनी हैं तो बात करते हैं तुला राशी यानिल पहलें, तो यहां जो हैं तो फोड़िकल चुके हैं, अपने घर से की, अब बहुत आपके ठहराव, जो पेशेंट्स हम बोलेंगे, वो थोड़ी सी कम हो रही है, आपको लग रहा है, अब मुझे आगे बढ़ना चाहिए, और मुझे दिख रहा है । आज का दिन आपके उससे आगे बढ़ जाएंगे और अब बात करते हैं वर्षिक राशी याने श्कॉर्पियो आपके लिए जी तो हम रिख्षु राशी के लिए भी एक कार्ड निकाल लेते हैं तो इसमें आ रहा है कि आपका विश कार्ड आ रहा है जैसे हम देख सकते हैं यहां पे जूलरी ब करें या जो भी चीज में आपका मन करें तो उस चीज में आपको लाब जरूर मेलेगा आज के लिए में लख्की कलर आपके लिए बोलूगे गोल्डन कलर आपके लिए लखी रखेगा उ avdhanurashi sug teress आपके लिए आपके लिए क्या खास है जी तो आपके लिए भी का जुट जो है वो hard work का card है कि आपको महनत करेंगे तो आपको फल जरूर मिलेगा आज के दिल आपके लिए मैं lucky color मैं हारा बोलोगी आगी की राशियों की बात करते हैं यानि मकर कुम्भ मीड आपके लिए तो शुरुवात करते हैं मकर से सबसे पहले मकर के लिए जानते हैं क्या कुछ खास है संचिता जी जी तो उनके लिए आज का दिन कैसा रहेगा उसके लिए card निकाल लेते हैं तो यहाँ पर the world का card आ रहा है कि जैसे दुनिया आपकी मुठी में हो उस तरीके का card आ रहा है आपके लिए कि लग आपके fever में ही रहेगा मुझे दिख रहा है कि आप कुछ चीजों को लेके थोड़ा सा परिशान बहुत समय से चल रहे थे वो कुछ भी related हो सकता है पर कह रहा है कि आपका जो समय आ रहा है आज का दिन वो लग आपके fever में हो चाहे वो किसी रिष्टों में कोई करवाहत हो तो वो भी दूर करने के लिए आज के दिन अच्छा रहेगा आज के लिए मैं आपका lucky color red बोलूँ या आपको लाल रंग पहनना चाहिए लाल रंग आपको पहनना चाहिए और आपके रिकावते जो हैं वो भी खत्म हो जाएंगी कुम्बराशी के लिए जानते हूं उनकी रिकावते खत्म होंगी उनको क्या कुछ खास करना है आज जी तो उनके लिए भी हम एक अच्छा सा कार्ड यहां निकाल लेते हैं तो इसमें बोल रहा है कि यह भी Stability का कार्ड है और यह बोल रहा है Financial Stability आपकी लाइफ में आज के दिन आ सकती है कि जैसे कि आपका कुछ भी काम रुक रहा था या पैसे कहीं रुक रहे थे तो जैसे Finance Related यह कार्ड है और आखरी राशी में राशी के लिए जानते हैं कि आपको क्या कुछ खास करना है और किन बातों का ध्यान रखना है जी तो उनके लिए भी हमें कार्ड निकाल लेते हैं तो इहां पर The Sun वाला कार्ड आ रहा है कि सूरज आज आज आपके पर चमक रहा है और ये happiness का भी कार्ड है कि आज का दिन बहुत अच्छा रहेगा किसी तरीकी की good news, कोई अच्छी खबर आज के दिन आ सकती है आपकी जुन्दगी में और lucky color में yellow बोलूँगे आपके लिए चले, ये तो राश्यू की बात हो गई कि बारा राश्यू के लिए कौन सा lucky color है क्या आपको करना है दिन में, क्या कुछ खास नहीं करना है ये बताया और अब बात करते हैं अल्फाबेट यानि अक्षर की और आज जो अल्फाबेट हम ले रही हैं यानि इशा आपका नाम है, इशान नाम है आई से अगर आपका नाम शुरू होता है तो आपको क्या करना है, कैसा आपका टाइम जाने वाला है जी, तो हम इनके लिए भी तीन कार्द निकाल लेते हैं यहाँ पे तो इसमें बोल रहा है कि जो पेशिंस का कार्ड आ रहा है फिर से कि बहुत समय से जो आप पेशिंस रखके बैठे थे अपनी लाइफ में उसका रिजल्ट आपको ज़रूर मिलेगा मुझे दिख रहा है कि थोड़ा सा आपका जो मन है वो बहुत सारे इच्छाओं में घिरावा है कि आपको लग रहा है मुझे ये भी चाहिए वो भी चाहिए जो कि हर इंसान की इच्छाएं बहुत जादा होती है पर मुझे दिख रहा है कि इस समय जो है आप थोड़ा सा पेशिंस रखे और आपकी जो भी मन की इच्छा है वो जरूरी पूरी होगी आपका जो अच्छा समय है मुझे दिख रहा है जल्द ही शुरू होने वाला है तो दिन आपका बहुत अच्छा जाने वाला है आपको क्या कुछ करना है ग्या कुछ नहीं और साती सात आय अलफाबेट वाले जो भी लोग है उनके लिए क्या कुछ समय है कैसे उन्हें पेशेंस क्रख न है क्या कुछ कलर पहनना है कैसा उनकी लव लाइफ होगी, कैसा उनका करियर होगा ये बताया बहुत-बहुत शुक्रिया से जिनाजी नमस्त तो आज के हमारे स्खाश शो में इतना ही हैं आप देखते रहें फर्स्ट इंडिया न्यूज नमस्कार